अलामु अलेकुम दोस्तों अगेन वेलकम टू वीडियो फ्रॉम आईशा गोट फार्म जबर्दस बग कॉलिटी के बड़े बड़े अंडूल देख रहे हैं टॉप कॉलिटी एड आईशा गोट फार्म असलामु अलेकुम हमद बाई माशाला बहुत जबर्दस कलेक्शन अंडूल का लास्ट टाइम वीडियो बनाये ते चारपाच अंडूली दिखाए थे आपने और उसका रेट भी आपने नक्पे बताया था तो आज वापिस से सब अंडूल लेख रहे हम तो इनका वज़न ज अंडूल एक से नक्पे भी बिखते हैं मैंने खरीदा भी नक्पे कितने बगरे में इंशाला वजन से मैं कैल्फुलेट किया हूं और इंशाला वजन से यह वजन पर दे देंगे तो वैसे तो मैं देखि रहा हूं ब्रीडिंग कॉलिटी बग्स इसके अंदर जाधा तर औ बहुत थोड़े जो ब्रीडिंग कॉलेटी नहीं है लेकिन बखरे अच्छे हैं तो क्या रेट रखा है आपने इनका यह इसका बेसिकली मैंने रेट 575 पर गेजी 575 कोई भी बखरा ले लो आपको इसके कोई बखरे ऐसे हैं जो इंदम गुलाबी है बहुत अच्छे हैं ज स्रिफ दाथ देखाओ इसके दो ही है ना हां दो दात है देखो स्रिफ दो दात पर अब बताओ ऐसा बखरा नहीं पालेंगे तो क्या पालेंगे इस पर नेगोशेट कुछ नहीं कर पाऊंगा जी 575 मल्टिप्लाइब जो बीसका वजन है बहुत अच्छे माशालला मेरे यह देखें आप मुंडा कॉलेटी है दाथ देखो भाई दो इस अब दो दात के पालने वाले बच्चे माशालला में छोड़ दीजिए यह हाइब्रीड कॉलेटी देखो आप गला पट्टी जाले गला छोड़ो उसका अब जैसे फुल-on ब्रीडिंग कॉलेटी नर है तो यह 575 पकड़ो यह पकड़ो दूसरा एक यह हो गया और यह इसका भाई हो गया इसके स्किन देखें आप लोग मुंडे की बहुत अच्छे यह चोटे पैकेट ने दाथ किया है कि इसने अधन्त है अधन्त है अधन्त है तो यह तो पाल्ये में भीकेगा तो यह भी वही रेट का रहेगा ना 575 मुल्टिप्राइस का 40 कि लो रहेगा इधिंग जो भी रहेगा ठीक है छोड़िए इसको यह बहुत अच्छे इस्ट्रक्चर का बकराय में बूलीगा बहुत अच्छे इस्ट्रक्चर इसका सीना फ्रॉष का एक है अच्छात्रक्चर अच्छी आच्छाद्टल्ग आओ अगें 500 एंग अच्छा वर्याइसमें एक जोगा भी बखर अच्छा है इस्साव इसपा किलो का बखर? बता हूं बता हूं क्या सीना इसका है बहुत अच्छा है है हंड़ेट फ्रस ही है लग पर हंड़ेट स्लेज केजी के ओपर है इसको एंड़ेट फ्रस ही है हमेशा ही मुश्किल भरा होता है फिर भी आपको एक ओवर्व्यू दे देता हूं मैं भाई लोग एक एक बक्रा पकड़े वे हैं ठीक है इसका चेहरा तो रहें यहां करो यह फुल ब्रीडिंग बग कॉलेटी है माशाल्ला दाथ कित्ते देख लो इसके होग तो स्टो दात हुआ है दो द्राथ दो एक दातनेahu ओएं है दो दात पे मंदर डिम और शौक हो दो दात पे तो रिंकन देखों काँ देखो éner कव प्रीड़ प्र चाचा का बक्राशा एक लाज आए दिख्ञां इक इन कि पूरे इसके दिखाओ भाय चार कर रहा है भी दो दात्पे इतना बड़ा बगरा देखो गला चेहरा जबर्दस तो लगबक सब बखरे दिखा दिखा दिये जो बखरे नहीं दिखाए उसको एक एक बार पकड़ लो यह पकड़ो यह पकड़ो इसमें से वह चार दात्पे शुटब अगे लो आप लोग आप लो इसको एचेहरा टेट करह रहा है इसको छोड़ो यह आफ जाल पर क्यांजी कि लो बटाओ इसको मुंड़ी उथा कान बटा बता अट गल मां एसने दो दात्प इसका जाहरा टोड़ा जाहरा है आँर ऑट़ा आशा अच्छा है फोड कि बखेंब चोड़ीज उडसानि नियुट शूड़ीज़ दो शूड़ीज बाइच वेडिक हाई अब कुछ का वेड करकर आपको दिखा देतें हम लो यह 100 किलो का है इसका वेट कर लेंगे बोलते हैं एक इसका वेट कर लो दो दाथ के बखरें कि कितना वेट आएगा इसका एक तालीस चालीस ने आपको चलो आराम से आराम से घाई नी रुप जाओ रुप जाओ रुप जाओ सब लोग जी रो दालो एक बखरां एक फॉर्टी वन होगा बोलते माई प्रुटी वन वर्राबर बच्चा है है थरावाजी तक मिल जाओ आदमी तो से दर पांसो यह तो दो दाथ पे बहुत बढ़ा बग रहा है और मेरे साब से कोई खरीदे तो ऐसा ब्रीडर खरीद ले गए चुके बनने के बाद उसी के बाल वाल और दिखके आएगा यह बखराइस का सीना इना बहुत अच्छा है 66 पकड़ें जहां कि आगे पीछे हो रहा है 66 पकड़ें 66 पकड़ें 38,000 होता है 38,000 38,000 में शांदार चीज़ है अगर आप पकड़ें पलाई का भी तो मतलब अराउंड 40 है में अच्छी चीज मिल जाती आदमी को माशाला यह बखरे का अनुमान है हमको के 100 किलो होगा पेट्यूटी तो बहुत बड़ी है और यह बहुत अच्छी नसल का बकड़ा है 95 पकड़ते 95 पकड़ते अपन जा तो उपर निचे हो रहा है कि नाइन तो कर देगा जाएगा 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 जाने पीने में कैसा है चलो तो यह हमने कुछ बख्रे वजन कर लिए अहमद भाई फाइव हंड्रेड एंड सेविंटी फाइव जो भी बख्रा अंडुल चे ले से और खसी बख्रे भी हैं यहां पर ठीक है वह भी वीडियो देखना आप लोग अगर नहीं देखा है तो 475 में भी है गुजरी बख्रे 425 में भी ठीक है अलग जैसे से वेट विसा वाज़ते बताते जाएगा अलगर आइटम बताते जाएगा ठीक है बहुत बहुत शुक्र क्या रहा है असलाम उलेकर